मेरे साथी यूट्यूबर्स, आज एक फेलो यूट्यूबर के तौर पर आपके बीच आकर मुझे बेहद खुशी हो रही है। मैं भी आपके जैसा ही हूं, अलग थोड़ा हूं। पंद्रह वर्षों से मैं भी एक यूट्यूब चैनल के जरिए देश और दुनिया के साथ कनेक्ट।
दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से यूट्यूबरों को सराहा है, उन्हें कहा है कि आप लोग यूट्यूब पर इतने अच्छे कंटेंट्स ला रहे हैं, इतने लोगों के साथ में कनेक्ट हैं कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। उन्होंने ये भी बताया कि आ, मैं पिछले पंद्रह सालों से जिस तरह से सोशल मीडिया यूट्यूबरों के साथ में कनेक्ट हूँ, काफ़ी अच्छा है और काफ़ी मेहनतफुल कार्य लोग कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि जिस कंटेंट्स को आप लोग आगे लेकर जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं देश का सबसे बड़ा योगदान है। और उन्होंने ये भी बताया कि सोशल मीडिया पर आने के बाद आपकी आर्थिक स्थिति भी सुधर जा सकती है। दोस्तों, ये यूट्यूब चैनल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपना खुद एक बनाया है। उस पर उन्होंने बताया कि एक विषम संख्या हमारे पास आ चुकी है। उन्होंने धन्यवाद दिया सभी यूट्यूबरों का, देश की सभी जनताओं का। दोस्तों, ये वीडियो आप लोग देखिए प्रधानमंत्री जी की, उसके बाद फिर आप लोगों से मिलते हैं। दोस्तों, बोलने में अगर कोई दिक्कत आ जाए तो अभी मेरा न्यू चैनल है, इसलिए आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। चलिए वीडियो देखते हैं।
मेरे साथी यूट्यूबर्स, आज एक फेलो यूट्यूबर के तौर पर आपके बीच आकर मुझे बेहद खुशी हो रही है। मैं भी आपके जैसा ही हूं, अलग थोड़ा हूं। पंद्रह वर्षों से मैं भी एक यूट्यूब चैनल के जरिए देश और दुनिया के साथ कनेक्टेड रहता हूं। मेरे पास भी बहुत सारे सब्सक्राइबर्स और उनका एक डिसीजन नंबर है। मुझे बताया गया है कि आज यहाँ करीब पाँच हजार क्रिएटर्स, एस्पायरिंग क्रिएटर्स, एक बहुत बड़ी कम्युनिटी मौजूद है। फ्रेंड्स, मैं वर्षों से ये देखता रहा हूं कि कैसे आपका कंटेंट देश के लोगों को इम्पैक्ट करता रहता है और हमारे पास एक मौका है कि इस इम्पैक्ट को हम और इफेक्टिव कर सकते हैं। हम एक साथ मिलकर देश की बहुत बड़ी आबादी के जीवन में बदलाव ला सकते हैं। हम एक साथ मिलकर कितने ही लोगों को और सशक्त कर सकते हैं, एम्पावर कर सकते हैं।
तो दोस्तों देखा यह वीडियो। अब हम आपको कुछ और बड़ी खबरों के बारे में बताते हैं। आज कई बड़ी खबरों पर हम लोग बात करेंगे जो देश और दुनिया से निकल करके आ रही है। जब प्रधानमंत्री ने अपना एक चैनल बनाया तो रवीश कुमार जी पता है क्या लिखते हैं? रवीश कुमार जी लिखते हैं कि पीएम मोदी को ईडी और सीबीआई से जांच करानी चाहिए कि गोदी सेठों ने उनके चैनल को सब्सक्राइब किया है या नहीं। दोस्तों आगे हम आपको और बताते हैं कि आज़ाद समाज पार्टी ने क्या ट्वीट किया है। आज़ाद समाज पार्टी ट्वीट करती है <clears throat> कि रूस यूक्रेन युद्ध को मात्र एक फ़ोन कॉल से रोकने वाले बयान वीर पीएम मोदी जी, मणिपुर में हिंसा नहीं रुक रही है। अब तो मणिपुर के भाजपा कार्यालय तक आग पहुंच चुकी है। दोस्तों मणिपुर में जिस तरह से धू धू करता हुआ पूरा मणिपुर जल रहा है। दोस्तों ये वीडियो देखते हैं मणिपुर में जिस तरह से आग धू धू करके जल रही है। ये पहले देखिए भाजपा कार्यालय की वीडियो है।
मी
दोस्तों तीसरी सबसे बड़ी खबर पर हम नजर डालते हैं। अनुष्का शर्मा ने कहा है सचिन और विराट की तुलना नहीं हो सकती। विराट महान क्रिकेटर ही नहीं एक बेहतर और संवेदनशील इंसान हैं। सचिन भी सचिन की रीढ़ की हड्डी नहीं है विराट के पास है। सचिन पद और पैसे के लिए आसानी से ईमान को बेच सकते हैं। वह पेप्सी भी बेच चुका है, ऑनलाइन जुआ भी बेचता है, ये कहा अनुष्का शर्मा ने। दोस्तों हम आगे आपको चौथी सबसे बड़ी खबर बताते हैं जो बहुत ही बड़ी खबर है। दोस्तों आज कल एक ट्रेंड चल रहा है ठाकुरों को लेकर के। दोस्तों मनोज झा ने जिस तरह से एक कविता सुनाई है वाल्मीकि जी की, मैं आपको उस कविता के बारे में थोड़ा बहुत बता दें और ठाकुरों के बारे में थोड़ा बहुत हम आपको बता दें। और दोस्तों चौथी सबसे बड़ी खबर हम आपको बताते हैं। दिलीप मंडल लिखते हैं, जातिवाद दिखाने के लिए एक कविता को चुनने हो तो वह कविता ठाकुरों के बारे में क्यों, वह भी तब जबकि आरजेडी और उससे भी पहले समाजवादी आंदोलन में ठाकुर हमेशा शामिल रहे हैं। दोस्तों ठाकुर समाज एक ऐसा समाज है जो हर एक मुसीबत में सबके साथ में खड़ा हो सकता है। आगे हम आपको बताते हैं, सामाजिक न्याय के लिए बीपी सिंह और अर्जुन सिंह जैसे प्राणोता ठाकुर रहे हैं। दोस्तों अगर बीपी सिंह और अर्जुन सिंह ना होते तो शायद आज बहुजन मूवमेंट कोई नहीं चला पाता। जिस तरह से बहुजन मूवमेंट को आगे बढ़ाने का काम बीपी सिंह और अर्जुन सिंह ने किया था, काफ़ी उनको धन्यवाद किया जाए तब भी कम है। कहीं ना कहीं ये जो आपत्तिजनक बातें की जाती है वो बहुत ही गलत और निंदनीय बात है। दोस्तों अगर आज बीपी सिंह और अर्जुन सिंह ना होते तो बहुजन मूवमेंट नहीं चल पाता, ये बात सत्यतः सत्य है। दोस्तों इन सभी बड़ी खबरों के साथ में इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। मिलेंगे एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।